हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. दोस्तों आज मैं बात करने वाला हूं कि Smartphone की एक problem के बारे में जो मुझे इस फ़ोन में देखने को मिला। अगर आपका जो स्क्रीन है वो काम, टच जो है वो काम नहीं कर रहा है, जैसे अभी देखिए इस फ़ोन का जो स्क्रीन है वो बिल्कुल काम कर रहा है, ठीक है। लेकिन दोस्तों ऐसा था कि इस ये जो फ़ोन है ना, इसका जो स्क्रीन है बिल्कुल काम नहीं कर रहा था। यहाँ पे टैप करो तो यहाँ पे थोड़ा जगह पे काम कर रहा था, बाकी यहाँ पे नीचे काम नहीं कर रहा था। या फिर मैं अगर स्विच ऑफ करना चाहता था तो इस तरीके से अगर मैं इसको लॉन्ग प्रेस करके रखता तो स्विच ऑफ का जो बटन है ये तो आ रहा था, लेकिन यहाँ पे मैं देने के बाद ये पावर ऑफ भी नहीं हो रहा था, रिबूट भी नहीं हो रहा था, कुछ भी नहीं हो रहा था। तो ये दिक्कत मुझे इस फ़ोन पे देखने को मिला। दोस्तों मुझे ऐसा लगा कि इस वीडियो को आप लोगों के साथ शेयर करना चाहिए था कि आपको भी अगर ऐसा problem हो कि आपका जो स्क्रीन है वो अगर काम नहीं कर रहा है, यानी टच काम नहीं कर रहा है, फ़ोन तो सही है, तो दोस्तों कैसे आप इस problem का सोल्यूशन निकाल सकते हो, इस वीडियो से मैं आपको दिखाने वाला हूँ, ठीक है। मैंने इसका problem जो है वो निकाला है, इसीलिए मैं आप लोगों के साथ ये चीज़ दोस्तों शेयर करना चाहता हूँ। दोस्तों देखिए, अगर आप ऐसे problem लेके किसी भी शॉप में जाओगे तो हज़ार दो हज़ार रुपये आपको चूना लगा देगा, ठीक है। तो मैं आपको बता रहा हूँ, इसमें जो दिक्कत था कि टच स्क्रीन यहाँ पे काम नहीं कर रहा था। तो इस पोजीशन में दोस्तों आपको क्या करना है, देखो आपकी सेटिंग के अंदर कुछ भी गड़बड़ी हो रखा है या फिर ज़्यादा अगर लोड हो चुका है आपके जो फ़ोन पे जो स्पेस कम है, या फिर आप, आ, आपने अपडेट नहीं किया, इसकी वजह से ये सब दिक्कत दोस्तों आता है। तो ये पोको का फ़ोन है, इस पर ये दिक्कत आया था। तो मैं आपको बताऊँ कि आपको क्या करना है। देखो आपको ये जो पावर का जो बटन है दोस्तों, इस पर आपको प्रेस करके रखना पड़ेगा। इस दिक्कत अगर आपको दिखाई जाए तो क्या करो, देखो ये जो पावर बटन है इस पर हम ऐसे तो आपका देखो टच स्क्रीन तो नहीं काम कर रहा है, तो आप यहाँ पे टच नहीं कर पाओगे, ये सही हो गया फ़ोन, इसीलिए इसको आप अभी टच काम कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको लॉन्ग प्रेस करके रखना है, ठीक है। लॉन्ग प्रेस करके आपको 15 सेकेंड्स, कम से कम 15 सेकेंड्स आपको लॉन्ग प्रेस करके अगर रखोगे तो बिल्कुल आपका जो फ़ोन है वो ऑफ हो जाएगा। और इसके बाद दोस्तों धीरे धीरे आपका जो वर्जन है वो यहाँ पे धीरे धीरे ओपन होना स्टार्ट हो जाएगा। इससे आपके फ़ोन के अंदर जो भी फ़ोटोज़ वगैरह रहेगा दोस्तों वो भी कुछ भी डिलीट नहीं होगा, आपकी जो फ़ोन, आपकी जो टच है वो फिर से इसकी तरह हो जाएगा और काम करना स्टार्ट कर देगा। तो यही सोल्यूशन है इसका कि आप यहाँ पे लॉन्ग प्रेस करके आपको पड़ेगा, लॉन्ग प्रेस करके जब तक आपका फ़ोन ऑफ ना हो जाए, इसके बाद फिर से ऑन होगा तो तब तक आपको रखना पड़ेगा, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करना, और आपका problem है तो आपका problem का सोल्यूशन हुआ कि नहीं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी दोस्तों कर देना।